नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं Acharya ashish semwal आपके चैनल Astro kalganana में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं अप्रैल महीने का राशिफल मकर राशि वालों का कैसा रहेगा। मकर राशि वालों का अप्रैल का महीना कैरियर की दृष्टि से, धन की दृष्टि से, आर्थिक दृष्टि से, भाग्य की दृष्टि से, स्वास्थ्य संबंधी, रोग संबंधी, दाम्पत्य जीवन संबंधी, पार्टनर संबंधी, रोजगार, व्यवसाय, आय संबंधी, विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा, संतान संबंधी, कर्जा संबंधी, भूमि भवन वाहन संबंधी, माता पिता के संबंधी में, बड़े भाई छोटे भाई, कुटुंब परिवार में, कला के संबंधी और कार्यस्थल पर उन्नति संबंधी, विदेश यात्रा संबंधी, विदेश में जो लोग मकर राशि वाले रहते हैं उनके लिए कैसा रहेगा अप्रैल का महीना। प्रिय दर्शकों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दे, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जो राशिफल मैं बता रहा हूँ ये चंद्र राशि के आधार पर, यानी कि आपकी जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली की जो राशि बनती है उस राशि के आधार पर मैं आपको ये राशिफल बताने जा रहा हूँ। अगर आपको अपनी जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली की राशि, चंद्र राशि पता नहीं है तो इस राशिफल को आप अपने नाम राशि पर घटित कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, मकर राशि वालों के लिए अप्रैल का महीना कैसा रहेगा उस संबंध में सर्वप्रथम आप गोचर समझे। गोचर से आपको समझ आया है कौन कौन से ग्रह परिवर्तन हो रहे हैं और उस परिवर्तन से आपके ऊपर कैसा प्रभाव हो रहा है। यहाँ पर चार्ट है, जन्म कुंडली का चार्ट है, उस चार्ट में आप समझिए जहाँ पर दस अंक लिखा हुआ वो आपकी आपकी राशि है और उसके मालिक शनि ग्रह आपकी राशि से द्वितीय भवन में गोचर पहले से कर रहे हैं, यानी कि जहाँ ग्यारह अंक लिखा हुआ वहां पर गोचर कर रहे हैं। और जहाँ पर बारह अंक लिखा हुआ है तृतीय भवन है, वहां पर देवा गुरु बृहस्पति का गोचर इक्कीस अप्रैल तक रहेगा और देवा गुरु बृहस्पति अपनी राशि, प्रिय राशि को छोड़ करके अब मेष राशि में गोचर करेंगे, यानी आपकी राशि से चौथे भवन में गोचर करेंगे बाईस अप्रैल को। और वहां पर पहले से राहु का गोचर है चौथे भवन में, जहां पे एक अंक लिखा हुआ है, और जहां पे सात अंक लिखा जाने के आपके कर्म भाव, दशम भाव, सात अंक में केतु का गोचर पहले से है। और चौदह अप्रैल को सूर्य का गोचर जहां पर बारह अंक लिखा हुआ है वहां सूर्य तेरह अप्रैल तक रहेंगे और उसके बाद सूर्य ग्रह अपनी उच्च राशि यानी कि एक अंक जहां पे लिखा चौथा भवन है वहां पे अप्रैल चौदह अप्रैल को गोचर करेंगे। वैशाख के महीने में सूर्य उच्च के हो जाते हैं तो वहां पर गोचर करेंगे। और बुध ग्रह मास प्रारंभ से ही यानी कि इकतीस मार्च से बुध ग्रह छह जून तक बुध ग्रह भी मेष राशि में गोचर करेंगे और इक्कीस अप्रैल को बुध ग्रह वक्री हो जाएंगे। चौथे भवन में बुध का गोचर भी होगा। और जहां पर दो अंक लिखा हुआ है वहां पर शुक्र का गोचर होगा 6 अप्रैल को। उससे पहले शुक्र आप, आपकी राशि चौथे भवन में रहेंगे, उसके बाद वो पंचम में चले जाएंगे, जहाँ पे दो अंक लिखा हुआ है। और जहाँ पे तीन अंक लिखा हुआ वहां पर मंगल का गोचर पहले से है, मार्च से चल रहा है। मंगल ग्रह वहां पर आपके छठे भाव में गोचर करें, छठे छठे के मंगल श्रेष्ठ होते हैं। और जहां पर चार अंक लिखा हुआ है चंद्रमा का गोचर मास प्रारंभ में वहां पर रहेगा। तो मैंने आपको बताया इन ग्रहों के गोचर के अकॉर्डिंग कैसा रहेगा आपके लिए अप्रैल का महीने मकर राशि वालों के लिए। चौथे भवन जो सुख भवन है वहां पर तीन योग बनेंगे, उस विषय में मैं चर्चा करूंगा और आपको उपाय भी बताऊंगा। वहां पे सूर्य का और राहु का जो दोष बनेगा ग्रहण दोष, और अप्रैल में 20 तारीख को ग्रहण दोष बनेगा, गोचर में बनेगा, सौरमंडल में बनेगा, और भारत पर ग्रहण का कोई प्रभाव नहीं, अदृश्य रहेगा। अन्य देशों में ग्रहण दिखाई देगा, लेकिन तब भी गोचर में ग्रहण योग बनने से आपके चौथे भवन में बनेगा। और साथ में देवगुरु बृहस्पति जब वहां पर आ जाएंगे, राहु वहां पर पहले से रहेंगे 22 अप्रैल को, तो वहां पर गुरु चांडाल योग बनेगा और बुध के और साथ में राहु के होने से जड़ योग भी बनेगा। तो इन योगों के विषय में मैं आपको वीडियो के अंत में आपको उपाय बताऊंगा। आप उपाय करेंगे तो सुख संबंधी, वाहन संबंधी, भूमि भवन प्रॉपर्टी संबंधी या परिवार में कलह कलेश संबंधी जो भी दिक्कतें आने वाली हैं अप्रैल महीने में, अगर आप उपाय करेंगे तो आपको लाभ रहेगा। अब इस अकॉर्डिंग मैं आपको भविष्य फल बताने वाला हूं कि आपके साथ मकर राशि वालों क्या होगा अप्रैल के महीने में। मैंने विशेष बातें आपको बताऊंगा, शोध करके मैंने भविष्यवाणी आपकी लिखी है और पदोन्नति के पूर्ण योग बनेंगे। पद उन्नति के आपके योग बनने के शुक्र का जो प्रभाव है पंचम में होने से आपको पदोन्नति के पूर्ण चांस बनेंगे। जो कार्य आप पहले से कर रहे थे बहुत लंबे समय से उसके पीछे लगे हुए, तो कार्य बनते हुए आपके दिख रहे हैं। कार्यस्थल पर लाभ मिलेगा, धन का लाभ, आर्थिक स्थिति आपकी सुधरेगी और स्वास्थ्य में स्वास्थ्य में भी सुधार होगा। मकर राशि वालों को पहले से जो बीमार हैं उनके स्वास्थ्य संबंधी उनको सुधार होता हुआ दिख रहा है। आय में वृद्धि, धन लाभ, आर्थिक स्थिति सुधरेगी, खर्चा अधिक रहेगा। महीने अप्रैल के महीने में आपका खर्चा अधिक होने की संभावना बनती है। आपने किसी को उधार नहीं देना अप्रैल के महीने में, क्योंकि मंगल छठे भाव में जब मंगल रहते हैं तो आपको किसी को उधार नहीं देना। उधार अगर देंगे, उधार धन वापस आने की बहुत कम चांस बनते हैं, इसलिए आपने किसी को धन नहीं देना, जल्दबाजी नहीं, क्योंकि मंगल की जो अष्टम दृष्टि है वो आपकी राशि पर बनेगी, तो आपने जल्दबाजी प्रवृत्ति होगी, एकदम आपको गुस्सा आ जाना, एकदम कुछ आप किसी को दे देना, ऐसा नहीं करना। धैर्य से आपने काम करना और धैर्य से काम करेंगे तो आपको लाभ मिलेगा। अगर धैर्य खो देंगे तो कहीं ना कहीं आपको हानि होगी अप्रैल के महीने में, इसलिए आपने धैर्य से काम करना। खर्चा अधिक रहेगा, कर्जा कर्जा आप ले सकते हैं, कर्जा लेने से आपको उन्नति बनेगी, लेकिन आपको रुपया किसी को नहीं देना। संतान सुख मिलेगा। शुक्र का जो पंचम में दो अंक जहां लिखा था वहां पर शुक्र का गोचर होना, अपनी राशि में शुक्र जाने से आपको संतान सुख मिलेगा। विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया रहेगा, प्रेम संबंध में बढ़िया रहेगा, दाम्पत्य जीवन में मिठास आएगी, मधुरता आएगी। आप अगर किसी से प्रेम करते हैं, अच्छा समय है, आप उनसे प्रेम प्रकट करें अपना, तो आपके लिए बढ़िया रहेगा। माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर हल्की चिंता रहेगी, क्योंकि वहां पर सुख भवन में ग्रहण दोष बनेगा और ग्रहण दोष से माता पिता के स्वास्थ्य में थोड़ा कमी आएगी। स्वदेश में लाभ, आपको अपने देश में छोटे व्यापारी, बड़े व्यापारी जो अपने उद्योग खोले हुए हैं मकर राशि वालों, उनमें आपको लाभ होता दिखेगा। विदेश संबंधी में भी थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत आपको दिक्कतें रहेंगे विदेश में, आपने किसी के साथ उलझना नहीं है और थोड़ा आप मंगल का दान करा दें तो आपको कहीं विदेश संबंध में कोई दिक्कत ना हो, कोई चोट चपेट की घटना ना बढ़े, इसलिए विदेश में रहने वाले आप मंगल का दान करें तो बढ़िया रहेगा। दाम्पत्य जीवन में सुखमय होगा, व्यापार की वृद्धि होगी, रोजगार नौकरी के लिए अच्छा समय है, अच्छे अवसर मिलेंगे। आप इंटरव्यू, अगर आपके पास नौकरी नहीं है, अप्रैल के महीने में आपको नौकरी का योग बनता है, आप इंटरव्यू इत्यादि देंगे तो उसमें आपको सफलता मिलेगी, भाग्य का साथ मिलेगा, आपको भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। 21 अप्रैल तक जब देव देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भाग्य पर रहेगी तो भाग्य का साथ मिलेगा, आय की वृद्धि होगी। और उसके बाद देवगुरु बृहस्पति जब आप आपकी राशि चौथे भवन में जाएंगे तो कार्य स्थल पे आपके पदोन्नति के चांस बनेंगे और धर्म कार्य में आपकी रुचि बनेगी। और पेट संबंध थोड़ा स्वास्थ्य, पेट संबंध थोड़ा आपको गैस इत्यादि की समस्या, पाचन तंत्र में थोड़ा दिक्कतें आएंगी 22 अप्रैल के बाद। और भाग्य का साथ मिलेगा, पराक्रम, will power, ऊर्जा आपकी बढ़ेगी। मंगल के षष्ठम में होने से आपके अंदर ताकत बनेगी। जो लोग डॉक्टर क्षेत्र में हैं, सर्जन हैं, IT sector में, उनको लाभ मिलेगा। मंगल का सरकारी नौकरी इत्यादि में भी जो उच्च पदों पे हैं उनको लाभ मिलेगा। मंगल की षष्ठम होने से विद्यार्थियों के लिए अच्छा समय है। मेरे हिसाब से मकर राशि वालों के लिए अप्रैल का महीना काफ़ी अच्छा है। थोड़ा सी हल्की फुल्की जो दिक्कतें हैं उनके लिए आपको मैं उपाय बता देता हूँ। आपने एक तो भूमि, भवन, वाहन इत्यादि अप्रैल के महीने में नहीं खरीदना। अगर आप इस चक्कर में पड़ेंगे तो कहीं ना कहीं आपको दिक्कतें का सामना करना पड़ेगा। फिर ऊपर से चौथे भवन के जो मालिक हैं मंगल ग्रह, वो छठे भवन में जाने से भी भूमि, भवन, प्रॉपर्टी इत्यादि के मामलों में आपको हानि का सामना करना पड़ेगा। इसलिए अप्रैल के महीना ये समय आपके लिए ठीक नहीं है। भूमि, भवन, वाहन इत्यादि खरीदने का इस महीने आप इत्यादि का न खरीदें। और उपाय, ग्रहण दोष के उपाय में आपको बता देता हूँ। आपने एक काला कपड़ा लेना, काला कपड़े में सात सात प्रकार का जना सतनाजा इकट्ठा करना है, ढाई सौ ग्राम कर ले, उसमें तेल की बोतल रख लें, आधी लीटर या ढाई सौ ग्राम, एक लीटर आपकी श्रद्धा अनुसार, उसमें नमक का पैकेट, एक लोहे का चाकू और साथ में एक नारियल गिरी गोला, इन सबको मिलाकर अपने ऊपर घुमाएं, सात बार घुमाएं और घुमाकर ग्रहण काल में सात बजे साढ़े बारह बजे तक बीस अप्रैल को ग्रहण काल रहेगा, उस समय आप ये क्रिया करें और इसको अपने दरवाजे से बाहर, अगर जो व्यापार में जाना जाते हैं या नौकरी इत्यादि वाले हैं वो सुबह कर कर आप रख सकते हैं, उतारा अपना कर लें और उसको उसके बाद ग्रहण काल के बाद परिवार वालों को कहीं इसको दान दे दें। ये उपाय कर लेंगे तो आपके लिए लाभ रहेगा। और गुरु चांडाल दोष के लिए आपने धर्म से जुड़ कर रहें, धर्म से विमुख न हो। कोई आपके भटकाए मन को हम कि इसको करके क्या होता है, पहले से तेरी आर्थिक स्थिति ऐसी की ऐसी है, तो आपने भटकना नहीं है। धर्म के धर्म का साथ देना, धर्म के कार्यों में रुचि रखनी है। भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में जाएं वीरवार के दिन, वीरवार का व्रत करें तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। विष्णु भगवान जी के को नैवेद्य इत्यादि चढ़ाएं और पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाएं, केले के वृक्ष में जल चढ़ाएं, ब्राह्मणों को वीरवार के दिन दान दे और बुधवार के दिन आप गायों की सेवा करें, किन्नरों को दान दें और साथ में पक्षियों को, कोई भी पक्षी हैं, कबूतर हैं, अन्य भी पक्षी हैं, उनको दाना दें तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। और शेयर मार्केट और लॉटरी सट्टा के लिए भी अच्छा समय है आपके लिए। इसमें आप अपना भाग्य आजमा सकते हैं और भाग्य का आपको लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। अभी के लिए मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।